Hello everyone, good morning. Easy way में आप लोग का एक बार फिर से स्वागत है। अभी ये जो आप लोग देख रहे हैं श्री विश्वकर्मा स्किल यूनिवर्सिटी, ये विश्वकर्मा यूनिवर्सिटी है जहाँ पे स्किल ट्रेनिंग ट्रेनिंग कराया जाता है। तो ये वीडियो अभी हम आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में कि आप कौन-कौन से लोग हैं जिनके लिए यहाँ पे वैकेंसीज आई हुई है और यहाँ पे इंस्ट्रक्टर के लिए वैकेंसी आई हुई है। तो अभी हम इसी बारे में आपको बताएंगे। और ये श्री विश्वकर्मा स्किल यूनिवर्सिटी जो है वो हरियाणा के गवर्नमेंट सेक्टर की है और ये गवर्नमेंट सेक्टर के अंडर वर्क करती है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है state university engaged under the government of Haryana act 25 2016। ये गवर्नमेंट के थ्रू ऑपरेट किया जाता है और इसका डेट जो था जब ये वैकेंसी आई थी वो बारह बारह ग्यारह दो हज़ार बीस को आई थी। ये इसका एडवर्टाइज नंबर है। ये बहुत आ, सही है और फेक नहीं है, इस बात का आप लोग ख्याल रखिएगा। यहाँ पे बताया गया है कि ये आ, जो श्री विश्वकर्मा स्किल यूनिवर्सिटी है जो कि पलवल में है और इंडिया का first government skill university established हुआ था, ये यहाँ पे देख रहे हैं। और ये गुड़गांव में, हरियाणा के गुड़गांव में है। यहाँ पे बताया गया है कि आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कैसे करेंगे। इसको अप्लाई करने के लिए आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है और ये ऑनलाइन एप्लीकेशन है, ऑनलाइन आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसका ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot S B S U dot A C dot in. ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है। जब आप लोग इसको ओपन करेंगे तो यहाँ से ये पीडीएफ डाउनलोड हो सकती है और बहुत सारी जानकारी है जो आप लोग के लिए ज़रूरी होगी तो वो यहाँ से मिल जाएगी। और यहाँ पे बताया गया है कि आप लोग 21/12/2020 तक इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे ट्रेड हैं, सॉरी बहुत सारे ब्रांच हैं और बहुत सारे अलग-अलग पोस्ट हैं। और हम अभी इस पोस्ट के बारे में नीचे चलेंगे और देखते हैं। देखिए बोला गया है स्किल इंस्ट्रक्टर मैकेनिकल, मैकेनिकल ये सब जो आप देख रहे हैं ये बीटेक, एमई, बीटेक ये लोग कर सकते हैं। और जिनके पास ITI, सॉरी जिनके पास अप्रेंटिसशिप होगा वो लोग भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बारी बारी से हम इस सबको देखते हैं। देखिए नंबर ऑफ पोस्ट की संख्या है, ये इसमें सारे पोस्ट की संख्या एक है और ये कैटेगरी वाइज यहाँ पे डिफाइन किया गया है। आप लोग धीरे धीरे सबको देख सकते हैं। ये देखिए बताया गया है tool and die, electronics, electrical, civil, EVS, hospitality, retail, soft skill, G I S, physics, यहाँ पे सारे ब्रांच के लिए दिया हुआ है। इक्कीस है, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है एक नंबर से लेके इक्कीस तक जाइएगा तो ये सारे पोस्ट यहाँ पे दिए हुए हैं। नीचे चलते हैं, ये बाईस है और बाईस से लेके उनतीस तक, मतलब आपको टोटल उनतीस पोस्ट हैं और उनतीस पोस्ट में सीटों की संख्या एक ही है। और आप लोग को यहाँ पे ब्रांच भी देखने को मिल गया होगा।
इसमें बताया गया है कि ये जो ओपनिंग होगी आप लोग कब से कब तक अप्लाई करेंगे, तो तेरह ग्यारह से ये अप्लाई होना स्टार्ट हो गया है और इक्कीस बारह दो हज़ार बीस तक मिडनाइट बारह बजे तक हो सकता है। तीस बारह तक आप लोग इसको आ, सही एड्रेस पे सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट्स जो है वो आप लोग भेजिएगा। ये इसका एड्रेस दिया हुआ है, the deputy registrar E S T B, Shri Vishwakarma skill university, plot number one four seven, sector four forty four, Gurgaon, Haryana one two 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 zero zero three. ये इसका जो एड्रेस है, इस एड्रेस पे आपको सेल्फ अटेस्टेड कुछ पेपर होंगे जो कि आपको भेजना है। यहाँ पे ये चीज़ें क्लियर की हुई है। अब नीचे चलते हैं और इसके बारे में कुछ और जानकारी लेते हैं। यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है जो कि आप लोग इस पीडीएफ में पढ़ लीजिएगा डाउनलोड करके। अब नीचे बात करेंगे कुछ और, जो एज होगा उसके बारे में बात करेंगे, क्वालिफिकेशन क्या होगी उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं फ़ी में। आप जो फॉर्म इसमें अप्लाई करेंगे उसमें कुछ फ़ी भी लग रहे हैं। जनरल के लिए एक हज़ार रुपया लग रहा है और बाकी जो लोग आते हैं जनरल के अलावा उनके लिए अढ़ाई सौ रुपया लग रहा है। फीमेल भी इसमें शामिल है और उनके लिए भी अढ़ाई सौ ही है। यहाँ पे पीडब्ल्यूडी के लिए बात कर रहे हैं, जो लोग विकलांग कोटा से हैं उनके लिए फ़ी नहीं है, ये फ्री फॉर्म होगा इसका। तो आप लोग फॉर्म भरना चाहें तो भर सकते हैं। और इसमें अभी हम एज के बारे में बात करेंगे। एज इसमें बहुत सही दिया हुआ है, जिनका एज पचास साल है वो लोग अप्लाई करेंगे। पचास साल तक के लोग के इसमें अप्लाई करने की बात करी गई है। अब देखिए बारी बारी से हम आपको बताएंगे कि क्या क्या क्वालिफिकेशन चाहिए। ये देखिए बताया हुआ है मैकेनिकल, ये नेम ऑफ पोस्ट है और पे मैट्रिक्स है, लेवल सिक्स मैट्रिक्स पे आपको सैलरी दी जाएगी। सैलरी यहाँ पे डिफाइन नहीं किया गया है, वो आपको बाद में पता चलेगा। एज लिमिट की बात करें तो पचास साल है, जिनका एज पचास साल तक है वो लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन है तो क्वालिफिकेशन इसमें बहुत सारे दिए हुए हैं। जो लोग M A, M tech, B tech ये सब जो किए होंगे और कम से कम उनका फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स होना ज़रूरी है तो वो लोग अप्लाई करेंगे। और इसमें एक्सपीरियंस की बात कर लेते हैं तो जो एम ई एम टेक वाले लोग हैं उनका एक साल का एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। बी टेक वाले का एक्सपीरियंस होना, इनके लिए भी एक्सपीरियंस मांगा गया है, लेकिन उनको थ्री ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए। अब नीचे आएंगे हम, कुछ और है यहाँ पे क्वालिफिकेशन दिया हुआ है। इनके लिए अगर बात करें तो फोर ईयर का है। बाकी डिप्लोमा जो लोग तीन साल का किए हैं उनके लिए छः साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। जो डिप्लोमा वाले लोग हैं उनको छः साल का एक्सपीरियंस चाहिए और डिप्लोमा भी होना चाहिए मैकेनिकल और कंकरेंट एलाइड रिलेटिव डिसिप्लिन्स। ये जो होगा।
आप अप्लाई कर सकते हैं। स्टेट बोर्ड के लोग होंगे वो भी अप्लाई करेंगे। नीचे आइए देखते हैं, एनटीसी का नाम आप लोगों ने सुना होगा, नेशनल सर्टिफिकेट अप्रेंटिसशिप अगर आपने किया है तो आप अप्लाई करेंगे, लेकिन साथ में आठ साल का एक्सपीरियंस आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। बाकी इसी तरह से सारे जो भी आप देखे हैं, मैंने आपको जब भी बताया है, यही चीज़ें सारे जितने भी SKILL इंस्ट्रक्टर हैं उन सभी के लिए है। और यहाँ पे ये इसके अलावा आगे और कुछ बात, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख लीजिए, अब जो आपका सिलेक्शन होगा वो कैसे होगा। यहाँ पे आपको एक्सपीरियंस प्लस में आपका जो भी एजुकेशन है, रिटन टेस्ट होगा, इंटरव्यू होगा, और ये सारे का सारे जितना भी आपको एग्ज़ाम देना होगा इस सब का ऐड होगा, मार्क्स जो आपका आएगा वो मार्क्स ऐड होगा। तो टेंथ के लिए पाँच परसेंट, ट्वेल्थ के लिए भी पाँच परसेंट, ग्रेजुएशन के लिए टेन परसेंट, पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए दस परसेंट इसमें भी दिया हुआ है। रिटन टेस्ट जो होगा आपका जो सिलेबस होगा उसके अकॉर्डिंग उसमें आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स लगेंगे, और जो उसके बाद इंटरव्यू होगा उसका भी ट्वेंटी परसेंट, यानी कि आपको इस तरीके से ये जो सिलेक्शन होगा इस तरीके से होगा। अब नीचे आइए और इसमें देखिए आपका क्या होगा। रिटन टेस्ट जो होगा, स्किल टेस्ट जिसको हम लोग बोलेंगे, रिटन होगा या स्किल टेस्ट, दोनों में से कोई भी होगा, वो नब्बे मार्क्स का होगा। बाकी यहाँ पे आपका दिया हुआ है कैसे कैसे क्या होगा वो आप लोग देख लीजिएगा पीडीएफ डाउनलोड करके। तो जो लोग इंटरेस्टेड हैं, जिनको ज़रूरत है, वो लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में कोई और नई जानकारी के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.